नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel DEAR GURUJI पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है बारह बज चुके हैं और डेली पिछले दो चार दिनों से जो है बारह बजे क्लास जो आपकी यहाँ पर चल रही है B.Ed Entrance Exam 2023 के लिए। और ये जो क्लासेस हैं जो मैं देता हूँ जीके की, हिंदी की, इसके अलावा आपको जो है मैं प्रोवाइड करता हूँ जो है रीजनिंग की। जैसे आज जो क्लास है आपकी रीजनिंग की चलने वाली है, तो आपके B.Ed Entrance 2023 के लिए सभी राज्यों के लिए जो है और सभी वर्गों के लिए जो है काम आने वाला है। अगर आप किसी और एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो, जैसे यूपी पुलिस की वैकेंसी आनी आने वाली है, तो उसमें भी रीजनिंग आता है, हिंदी आता है, जीके जीएस आता है, सेम पैटर्न रहता है, सेम जो है टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को जो है देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली जो है बात नहीं है। अगर आप लोग पहली बार जुड़ रहे हैं तो आप लोग हमारे Telegram ग्रुप से जो जुड़ जाइए, इंस्टाग्राम पर जो है फॉलो कर लीजिए। आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट अपडेट्स वहाँ पर देखने को मिलते रहेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है और बारह बजे टाइमिंग याद रखिए, क्लासेस आपकी चल रही हैं। कल या परसों से आपको सिलेबस बता दिया जाएगा और उसके बाद आपको अकॉर्डिंग टू सिलेबस थ्योरी वाली क्लासेस जो और भी चीज़ें हैं सबको देखने को मिलती रहेंगी। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को।
आज का जो पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने यहाँ पर ये रहा। क्या कह रहा है भाई, उस सेट का चयन किया जिसमें संख्याएँ उसी तरह संबंधित है जैसे निम्न सेट की संख्याएँ हैं। आठ छः नौ जैसा दूसरा बताइए कौन सा भाई, आठ है छः है नौ है। तो जैसे आठ छः नौ को अगर जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ छः चौदह, चौदह और नौ कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। ठीक है, सबको जोड़ने पे तेईस, ये कैसी संख्या है आपकी, एक विषम संख्या है। ठीक है, कैसी संख्या है, एक विषम संख्या है। तो और सब में देखते हैं, जैसे पाँच तीन आठ तीन ग्यारह विषम संख्या आ रहा है, तो ये ऑप्शन हो सकता है, बट आगे भी चेक कर लेते हैं। आगे भी हम लोग यहाँ पर जो चेक कर लेते हैं हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसे यहाँ पर दो एक तीन तीन छः, यहाँ पर एक सम संख्या आ रहा है। ठीक है, आगे यहाँ पर देखेंगे तीन तीन छः छः बारह, फिर से आपका एक सम संख्या है और चार दो छः छः बारह, सब में आपका देखिए सम संख्या आ रहा है। लेकिन ऑप्शन नंबर ए में देखा जाए तो क्या आ रहा है, एक विषम संख्या आ रहा है, तो ए ऑप्शन साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा और सब लोग बताते हुए चलिएगा। <clears throat> किसी भाषा में पटना को ये लिखते हैं, गोवा को ये लिखते हैं, तो उस भाषा में रांची को क्या लिखा जाएगा भाई? पटना दिया गया ना, पहले पटना का कोड लिखो भाई। पी का कोड कितना होता है सोलह, ए का कोड एक होता है, डी का कोड बीस होता है, एन का चौदह होता है, ए का वन होता है। इन सबको जोड़िए बताइए कितना आ जाएगा, सोलह एक सत्रह या सोलह चार बीस, बीस चालीस, चालीस दो बयालीस, बयालीस आ गया। और बयालीस यहाँ पर देखिए कितना गया, दो सौ साठ है ना, तो बयालीस में किससे मल्टीप्लाई करते दो सौ साठ आ जाएगा, सही जोड़ा भाई, सोलह चार बीस, अच्छा चौदह था, माफ़ कीजिएगा, ये चौदह है आपका, तो आपका ये बावन आ जाएगा। हमने चार जोड़ा था उसको, इसको बावन कर लो भाई। तो अगर बावन करेंगे तो बावन में कितने से मल्टीप्लाई किया जाए, पाँच से मल्टीप्लाई करो, पाँच दूनी दस, पाँच पचास पच्चीस, पच्चीस एक छब्बीस आ जाएगा, दो सौ साठ यहाँ पर देखिए आ गया। सेम लॉजिक देखिए गोवा में लगाते हैं। गोवा में क्या भाई, जी, जी का कोड कितना होता है, सात होता है, ओ का कोड पंद्रह होता है, ए का कोड एक होता है, तो पंद्रह एक सोलह, सोलह चार बीस, तीन तेईस, फिर से देखिए तेईस में मल्टीप्लाई किससे किया गया भाई, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो उनहत्तर आएगा। तो लॉजिक समझिए, यहाँ पर पटना में पाँच अक्षर थे तो पाँच से मल्टीप्लाई किया जोड़ करके। गोवा में देखिए तीन अक्षर थे तो हमने तीन से मल्टीप्लाई किया। तो अगला रांची में छः अक्षर हैं तो पहले जोड़ेंगे और छः से मल्टीप्लाई करेंगे। लॉजिक समझ में आ गया ना? तो आगे देख लेते जोड़ लेते हैं भाई। आर का मतलब अट्ठारह है, ए का मतलब एक है, एन का मतलब चौदह है, सी का मतलब तीन है, एच का मतलब आठ है, आई का मतलब नौ है। तो इसको जोड़ते भाई अट्ठारह और यहाँ पर नौ आठ सत्रह एक अट्ठारह, अठारह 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 कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस के बाद चौदह सत्रह, सत्रह और छत्तीस कितना होता है भाई, अट्ठारह तीन चौवन और तिरपन हो जाएगा। तिरपन और आठ कितना हो जाएगा, तिरपन और आठ, आठ तो यहाँ पर ले लिया था ना, तो तिरपन आ जाएगा एक्चुअल आपका आंसर। तो तिरपन में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः से मल्टीप्लाई करना है, तो छः तीन अट्ठारह यानी कि आपका तीन सौ अट्ठारह जो आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, इसका उत्तर कितना हो जाएगा अभी तीन सौ अट्ठारह हो जाएगा। तो जितने साथियों ने यहाँ पर जवाब दिया ऑप्शन नंबर डी वाला, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। पर्पल को अगर ये लिखते हैं भाई, क्या लिखा भाई आपका यहाँ पर O W O T G K, तो ग्रीन को क्या लिखा जाएगा। देखो पर्पल, पी का कोड कितना होता है, सोलह होता है, ओ का कोड पंद्रह, यानी कि माइनस एक हो रहा है। यू का कोड इक्कीस होता है, डब्लू का कोड आपका तेईस होता है, यानी कि प्लस दो हुआ है। सब पहले कोड देख लो क्या क्या है भाई आपका, उसके बाद अपने आप समझ में आ जाएगा। अगला देखिए क्या भाई, पी हो गया, आर हो गया, आर की बात करते हैं अट्ठारह, ओ का कोड पंद्रह, माइनस तीन हो जाएगा। अगला देखिए पी है सोलह और टी प्लस चार हो जाएगा। तो सीरीज यहाँ पर देखिए पहले प्लस, पहले माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, इस तरीके से चल रहा है। अगर हम लोग अगला देखेंगे तो माइनस आपका पाँच आएगा। ध्यान देखिए एल का कोड बारह होता है, जी का कोड सात होता है, तो यानी माइनस पाँच हो गया। तो इस तरह से आपका जो सीरीज है आपका चल रहा है। तो ग्रीन में क्या हो जाएगा भाई, जी का कोड सात है, आर का कोड अट्ठारह है, ई का कोड पाँच है, ई का कोड पाँच है, एन का कोड चौदह है। तो पहले हम लोग माइनस एक करेंगे यानी कि छः आएगा, और छः का कोड कितना होता है, एफ होता है। ठीक है, कोड यहाँ पर जो कह रहा लगाते जाओ, अट्ठारह की बात करते हैं, यहाँ पर प्लस दो करेंगे बीस हो जाएगा, बीस का कोड टी होता है, एफ टी स्टार्ट होगा। पाँच में हम लोग फिर से माइनस तीन करेंगे तो पाँच में तीन गया दो, दो का कोड बी होता है तो एफ टी बी हो जाएगा, सब में यही आ रहा है। इसके अलावा अगर यहाँ पर आगे देखेंगे पाँच में से चार जोड़ेंगे नौ आ जाएगा, एफ टी बी आई हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर चौदह है, इसमें से हम लोग कितना घटाएंगे भाई, एक दो तीन चार पाँच घटाएंगे तो चौदह से पाँच गया नौ, फिर से आई आ जाएगा। तो F T B I I किसी में आ रहा है भाई, हाँ देखिए ऑप्शन नंबर डी में आ रहा है F T B I I, तो डी ऑप्शन साथियों यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जितने भी साथियों ने यहाँ पर डी जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर साथियों बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नीचे दिए गए चार विकल्प में तीन समान है, विषम आकृति को छाटो भाई। विषम आकृति को जो है छाटते हुए चलना है। यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, यू क्यू एन एल दिया गया, वी एक्स ए ई दिया गया है। तो यहाँ पर पहले सब में देखो क्या क्या यहाँ पर है। जैसे पहले ऑप्शन की बात करते हैं यू, यू से बाद क्यू आ रहा है, यानी कि यू का कोड इक्कीस होता है, क्यू का कोड सत्रह सत्रह होता है, एन का कोड चौदह होता है, एल का कोड बारह होता है। तो बारह दो चौदह, सत्रह चार इक्कीस, यानी कि प्लस चार प्लस दो का अंतर आ रहा है। समझ में आ गया? यहाँ पर प्लस दो है, यहाँ पर प्लस चार है, यहाँ पर प्लस तीन है। तो ऐसे कह सकते हैं दो तीन चार, उल्टे में अगर देखा है तो यहाँ पर बारह दो चौदह चौदह सत्रह सत्रह चार इक्कीस, तो दो तीन चार का अंतर आ रहा है। इसके बाद यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखेंगे किसमें भैया, एल एन क्यू ओ में, पहले इसमें लिख लो भाई, ए वाले में अंतर क्या आया था, प्लस पीछे से प्लस ऐसे देखा प्लस चार आया था, प्लस तीन आया था, प्लस दो आया था। लेकिन एल एन में देखा है तो बारह दो चौदह, यानी कि इधर उल्टा हो गया, यहाँ पर प्लस दो हो गया, जबकि यहाँ क्या होता माइनस चार पहले हुआ था। यहाँ पर देखो वाई ए में पच्चीस दो सत्ताईस, प्लस दो यहाँ भी देखिए हो रहा है। वी एक्स में भी देखिए आपका कितना, वी का कोड आपका कितना बाईस होता है, बाईस एक्स और चौबीस होता है, बाईस दो चौबीस। तो सब में स्टार्टिंग में प्लस दो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर लास्ट में आपका उल्टे से प्लस दो है, यानी कि आपका माइनस चल रहा था सीरीज। तो ए ऑप्शन जो दिया गया आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जितने भी साथियों ने यहाँ पर ए जवाब दिया है वो लोग साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है? चलिए, जितने लोग यहाँ पर एक एक लाइक की संख्या जो बढ़ाते हुए चलो भाई, लाइक करते हुए चलो, इतनी कंजूसी क्यों करते हो, लाइक की संख्या जो बढ़ाते हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है किसी भाषा में टाइगर को ये लिखा जाता है तो उस भाषा में लायन को क्या लिखा जाएगा भाई? टाइगर को लिखते हैं R O I R O E I P लिखा जाता है, तो लॉयन को क्या लिखा जाएगा? छः नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो टी से आपका आर हो रहा है, यानी कि टी का कोड बीस होता है, आर का कोड अट्ठारह होता है, तो माइनस दो हो गया। ठीक है, आई से ओ की बात करते हैं, आई का कोड नौ होता है, लेकिन यहाँ पर एक काम देखो, टी से आर हो गया प्लस दो माइनस दो, जी से आपका ई हो रहा है, जी का मतलब सात में दो हो गया पाँच। समझो इस क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आपका इस मैं जितने सेट अभी करवा रहा हूँ ना, उसमें इस तरह का एक क्वेश्चन जो देखने को मिल ही रहा है, जिसे टी है, आई है, जी है, ई है और आपका आर दिया गया है। तो यहाँ पर एक तो स्वर वाला अलग कर लो, ए ई आई ओ यू वाला, ये अलग क्यों किया है, क्योंकि आई के बाद देखो ई है, ई के बाद ओ है। ठीक है, सॉरी मैं हमेशा ही उल्टा क्यों लिखता हूँ, ये मैं सिर्फ हमेशा उल्टा बोलता सही हूँ लेकिन लिखता गलत हूँ। ए ई आई ओ यू ये हमको लिखना है। अभी देखो समझ में आ गया, टी से आपका तो माइनस दो हो रहा है, समझ में आ गया, टी से माइनस दो आर, लेकिन आई से आपका क्या हो रहा है, आई से ओ हो रहा है, यानी कि बाद वाला कर दिया। जी से आपका क्या हो रहा है भाई, जी मतलब सात में से दो गया, सात में से दो गया पाँच, यानी कि ई आ जाएगा, आर ओ ई है। उसके बाद ई की अगर हम बात करते हैं, चलिए एक मिनट रुक जाइए भाई, कट गया अपने आप। चलिए अभी आ रही है आवाज़। ई की बात करते हैं तो ई के बाद क्या है, आई है तो आई हो जाएगा। उसके बाद आर की बात करते हैं तो आर का कोड कितना होता है, अट्ठारह में से दो गया आपका सोलह आ जाएगा। सोलह का कोड आपका देखिए एल होता है, पी होता है, पी यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है, पी हो जाएगा। चलिए <laughs> अगला देखिए लाइन भी करना है, एल आई ओ एन दिया गया है। एल का कोड बारह है तो बारह में से दो घटाएंगे दस आ जाएगा। दस का कोड कितना होता है, जे होता है, कर दिया। आई से हम लोग यहाँ पर आई से ओ कर देंगे, आई से ओ हो जाएगा, जे ओ, ठीक है, जे ओ आ रहा सब में। ओ के बाद क्या भाई, ओ भी आपका एक स्वर है, स्वर के बाद यू कर देंगे, जे ओ यू हो जाएगा। एन में, एन में दो घटा देंगे, एल आ जाएगा, तो जे ओ यू I L, यानी कि ऑप्शन नंबर देखिए साथियों, ऑप्शन नंबर ए वाला जो दिया गया है जे ओ यू एल, यहाँ पर ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जितने भी साथियों यहाँ पर जवाब दिया ऑप्शन नंबर ए वाला, वो लोग साथियों यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे भाई, ठीक है। चलिए समझ में आ गया ना, बढ़ा जाए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सात है भैया, स्कूल का संबंध अगर आपका शिक्षा से है तो अस्पताल का संबंध बताइए किससे हो जाएगा भाई। स्कूल का संबंध अगर आपका शिक्षा से है तो अस्पताल का संबंध बताइए किससे हो सकता है। देखिए आपसे होता है भाई स्कूल, स्कूल में शिक्षा मिलती है तो अस्पताल में क्या होता है भाई। अस्पताल की अगर हम बात करते हैं तो अस्पताल में उपचार होता है, रोग तो मिलता नहीं भाई अस्पताल, अस्पताल में बेसिकली उपचार होता है ना। तो ऑप्शन नंबर साथियों यहाँ पर जो दिया गया है सी वाला, यहाँ पर ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है कि किन दो अंकों को आपस में बदलने पर दी गई अभिव्यक्ति सही होगी। अब देखो यहाँ पर चारों ऑप्शन चेक करने, हिट एंड ट्रायल मेथड होता ही होता है, ठीक है। हमेशा मैं आपको डायरेक्टली आंसर से करवाता हूँ, बट आज मैं एक आपको गलत ऑप्शन उठा के दिखाता हूँ, फिर आपको देखना कि क्यों गलत होता है, ठीक है। जैसे मैं पहला ऑप्शन उठाता हूँ तीन और पाँच को, गलत है मुझे भी पता है, आगे ऑप्शन और चेक करेंगे सही आएगा, बट पहले इस ऑप्शन को उठा के दिखाता हूँ गलत क्यों है। तीन और पाँच को मतलब क्या करना, तीन और पाँच को आपस में बदल देना। जैसे आपका लिखा है तीन गुणे नौ, तो तीन के स्थान में हम लोग सिर्फ पाँच कर देंगे और कुछ भी चेंज नहीं करना है। फिर पाँच को पाँच और तीन को चेंज करना है तो पाँच के स्थान पे तीन कर दिया, और जैसे लिखा है माइनस अट्ठारह भागे सात, तो देखो ये वैसे भी आपका आंसर नहीं है, क्यों? क्योंकि अट्ठारह को सात से भाग देना पॉसिबल नहीं है, यानी कि हमको सबसे पहले ये चीज़ तो चेंज करना ही पड़ेगा, अट्ठारह भागे सात, तो कहीं देखो सात में चेंज किया, सात में यहाँ पे चेंज हुआ, सात में यहाँ पे चेंज हुआ है, तो इसको हल करोगे कभी भी किसी भी कंडीशन में चौबीस नहीं आएगा। तो ये ऑप्शन तो वैसे भी नहीं होगा, क्योंकि हमें सात को चेंज करना ही करना है और सात को कुछ ऐसे से चेंज करना है जिससे आपका अट्ठारह से भाग दिया जा सके। अब अट्ठारह से भाग किसको कर सात और पाँच, तो पाँच को भाग दे सकते हो, नहीं तो ये ऑप्शन भी नहीं लेंगे। अट्ठारह को नौ से भाग दे सकते हैं तो ये वाला ऑप्शन जो है ले सकते हैं। तो यहाँ पर सारा मिटाओ और सिर्फ ऑप्शन नंबर बी पे फोकस करो। बी वाला आपका हंड्रेड परसेंट सही भी आपका आंसर भी आएगा, आप चेक कर सकते हो। जैसे बी वाले में क्या है, नौ और सात को चेंज करना है तो तीन गुणे नौ के स्थान पे सात कर दीजिए, प्लस पाँच कर दो, माइनस अट्ठारह कर दो और सात के स्थान पे नौ कर दो, भागे नौ। अब देखो इसको भाग देना आसान हो गया क्योंकि तीन सत्ते इक्कीस समझ में आ गया, प्लस पाँच और माइनस नौ दो नौ अट्ठारह, इक्कीस दो तेईस, इक्कीस में इक्कीस और पाँच कितना हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस में से दो कितना हो जाएगा भाई आपका चौबीस। आपका उत्तर देखिए मिलान हो रहा है, इसी को हिट एंड ट्रायल मेथड बोलते हैं। और देखिए आपका आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर जो है आ गया, क्लियर हो गया भाई। चलिए भाई समझ में आ गया तो भाई बहुत अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा और सब लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा भाई। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से तीन समान है, विषम विकल्प को छांटते हुए चलो भाई, विषम विकल्प को छांटते हुए चलना भैया जी, तीन एक जैसे हैं, विषम आपका ढूंढते हुए छांटते हुए चलना है। तो इकट्ठा निर्माण भंग और बनाए, तो नौ नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर इकट्ठा है, निर्माण है, भंग है और बनाए दिया गया है। तो यहाँ पर भंग शब्द की बात करें, ऑप्शन नंबर सी वाला डिफरेंट है, क्योंकि इकट्ठा निर्माण बनाए ये अगर देखा जाए तो एक प्रकार से क्या किसी चीज़ को बनाने की प्रक्रिया संबंधित है, ठीक है। लेकिन भंग मतलब होता है तोड़ना, अलग करना, विघटन करना है, तो ये आपका डिफरेंट हो जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ पर जितने जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है दिए गए अक्षरों को संयोजन करते हुए चलना। भाई देखिए यहाँ पर पहले गिन लेते हैं, ठीक है, या पैटर्न देख लेंगे भाई। यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, इक्कीस है तो आप तीन दिन में तोड़ो, सात सात में तोड़ो, कोई मैटर नहीं है। बट यहाँ पर देखिए जैसे एक चीज़ है समझो, यहाँ पर जैसे यहाँ पर ए है, उसके बाद डी डी ए है, तो ए के आसपास देखो यहाँ पर सी आ रहा है, तो हम लोग ए सी से एक पैटर्न खुद से बनाने का प्रयास करो, थोड़ा सा मैं बड़ा कर दे रहा हूँ आपके लिए पैटर्न, आपको ये चीज़ दिखाने दिखाई पड़ना चाहिए। तो ए के साथ मैं क्या कर रहा हूँ भाई, सी लिख रहा हूँ। ए के साथ क्या लिख रहा हूँ, सी, क्योंकि ए के साथ सी यहाँ भी था। उसके बाद ए के पहले आपका डी था और डी डी ए सीरीज चला था, तो जैसे यहाँ पर डी डी ए, यहाँ पर ए कर दो, डी डी ए सीरीज चल गया। अब देखो यहाँ पर एक सीरीज चल, डी डी ए का सीरीज चल गया। यहाँ पर देखो सी के साथ क्या है भाई, बी है, तो यहाँ पर सी के बाद हम लोग लिख देते हैं बी, तो सीरीज क्या बना, A C B D D A. फिर से डी डी ए तो आपका चल ही रहा है, फिर से आगे क्या करेंगे भाई, डी डी ए आपका बन ही गया। उसके बाद यहाँ पर डी डी ए बन गया, फिर से आपका यहाँ पर सी कर दो, क्योंकि यहाँ पर देखो ए के बाद यहाँ पर सी था, वो पहले भी सी था, तो हमने यहाँ पर ए के बाद सी कर दिया, पहले भी सी कर दिया, तो यहाँ पर एक सी ए सी वाला बन गया, सी ए सी वाला। देखो कितना आसान है। उसके बाद सी ए सी हो गया। उसके बाद क्या हो गया, सीरीज किसकी चली भाई, A C B D D A, उसके बाद सी ए सी दिया गया, उसके बाद सी ए ए सी यहाँ तक हो गया। उसके बाद फिर से यहाँ पर देखते हैं कहीं और बनना भाई, बी के बाद क्या था भाई, डी डी ए था, तो डी डी ए कर दिया हमने, सी ए सी था। फिर से डी डी ए करना था भाई, डी डी ए था, सी ए सी यहाँ पर था ही आपका, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई, डी डी ए तो आ ही गया, थोड़ा सा मिस्टेक यहाँ पर हो रहा है, सी भी हो गया, सी ए भर दिया, चलो ठीक है। उसके बाद हम्म, क्या बढ़ना था, सी के बाद क्या था, एक सी के बाद देखो बी था, तो यहाँ पर सी के बाद बी आ जाएगा। पुराना उठा के देखना, सी के बाद बी आ गया, और तो फिर से आपका डी डी ए है, और डी डी ए के जस्ट पहले क्या था, यहाँ पर आपका वही दिया गया था भाई, सी दिया गया, तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा भाई, आपका सी आ जाएगा लास्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से भरना चाहिए, बट ये देखिए यहाँ पर लास्ट में ए किसी में नहीं आ रहा ना भाई, डी डी ए किसी में नहीं आ रहा है, तो डी ए सी वाला सीरीज चलना चाहिए था। चलो ऐसे तो नहीं आएगा फिर ये वाला, कोई बात नहीं, कभी कभी एक आध मिस्टेक हो जाता है।
कहीं ना कहीं छोटा मोटा मिस्टेक हुआ होगा। फिर से इसको देखते हैं भाई। अच्छा चलो इसको तोड़ में दे, तोड़ करके देख लेते हैं। एक दो तीन में टूट गया, एक दो तीन में टूट गया, एक दो तीन में टूट गया, एक दो तीन में टूट जाएगा, उसके बाद एक दो तीन टूट गया, एक दो तीन टूटा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एक तो सीरीज़ डी डी ए का यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, डी डी ए का सीरीज़ बन रहा है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ए है, क्या हो जाएगा ये सीरीज शायद हमें लग रहा है तो थोड़ा बहुत मिस्टेक कहीं पे, हाँ, क्योंकि यहाँ पर सीरीज कोई भी नहीं बन रहा है यहाँ पर, क्योंकि लास्ट में सी आ जा रहा है। तो इसको स्टार बना लो अभी, थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि कुछ तो डाउट है इस क्वेश्चन में, कहीं ना कहीं मिस्टेक हुआ है, तो इस क्वेश्चन को भी स्टार बना लो। आगे अगर कुछ होता है इसमें तो मैं आपको बताऊंगा क्या होगा, ठीक है। अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है तो कॉमेंट करके बताते हुए चलो। चार किसी तरीके से एक समान है, एक आपका डिफरेंट है, उसको अलग चयन करते हुए चलना भाई। C U X B I Z, देखो सी you x दिया गया है, बी I Z दिया गया है, एम ओ, देखो यहाँ पर बीच में एक स्वर है, यहाँ पर बीच में एक स्वर, यहाँ भी बीच में बी I Z में एक स्वर है, जबकि ए बी वाई में कोई स्वर नहीं दिया गया भाई। ए बी वाई में आपका कोई भी जो स्वर आपका नहीं दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी साथियों यहाँ पर करेक्ट हुआ है। कुछ लोगों के कमेंट आ रहे हैं भाई पिछला वाला यहाँ पे सजी ये सीरीज चल रहा है, दिमाग में आया तो है बट मुझे ये थोड़ा डाउट में है। जैसे यहाँ पर सीरीज चल रहा है क्या ए सी बी की सीरीज चल रही है, एक बार फिर से देख लेते हैं भाई इसको, जो दिमाग लगा रहे हैं सब लोग, कमेंट चल रहा है जिसका भाई ए सी बी सीरीज चल रहा है, A C B D D A, फिर से फिर से ए सी बी, फिर से डी डी ए हो गया, डी डी ए सी, ठीक है, यहाँ तक सी चल रहा है, A C B D D A C, फिर ए सी बी, ओके हाँ डी डी ए सी, फिर से ए सी बी, फिर डी डी ए सी, हाँ ये सीरीज चल सकता है। देखिए फिर से हमारी सीरीज यहाँ पर क्या है, A C B D D A C, A C B D D A C, यानी कि आपका ये टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात सात का ही टूटा। जो मैंने बोला था ना अगर तीन में नहीं बनना है तो सात सात में तोड़ो, और सात सात में टूटने देखो A C B D D A C, A C B D D A C, इस तरह का सीरीज चल रहा था। तो क्या भरा गया भाई, सी भरा है, बी भरा है, सी भरा है, फिर आपका ए भरा है, डी डी ए भरा है, बी भरा है, डी भरा है, सी भरा है। तो इस तरीके से आपका C B C A D D option number A वाले में आ रहा है। तो जितने यहाँ पर जवाब दिए ए वाला उत्तर साथियों वो लोग यहाँ पर करेक्ट रहेंगे। कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो उस समय दिमाग में नहीं आते, बट जब आगे बढ़ जाओ तो हाँ वो दिमाग में आ जाता है। तो ऑप्शन नंबर साथियों जितने जवाब दिया था ए वाला वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सब लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। चलिए तीन का संबंध अगर आपका पच्चीस से तो एक का संबंध किससे होगा भाई? बढ़िया क्वेश्चन है भाई। देखिए भाई मुझे पता तीन दो तीन और दो कितना था, पाँच, पाँच का स्क्वायर कर दिया कितना आ गया, पच्चीस आ गया। एक के बाद ऐड करो दो, तीन आ जाएगा और तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा भाई आपका नौ हो जाएगा। तो इसका उत्तर जितना आ जाएगा भाई नौ वाला, ऑप्शन नंबर सी जितने में जवाब दिया नौ, वो लोग यहाँ पर साथियों बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। जितने भी साथियों ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर साथियों जवाब दिया सी वाला, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है? चलिए समझ में आ गया भाई, get the future you want. अच्छा जी, तो ऑप्शन नंबर साथियों यहाँ पर दिया गया है सी वाला, वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे भाई।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा। कथन दिया गया भाई कुछ महिलाएं मछलियाँ हैं, माफ कीजिएगा मछलियाँ हैं, कुछ मछलियाँ क्या हैं, घोड़े हैं। तो ये मछली, ये घोड़ा, वो दरियाई घोड़े हैं क्या, ये मछली हो गया और ये आपका ये क्या हो गया भाई, घोड़ा हो गया। और कुछ घोड़े आपके पतंग हैं, तो कुछ घोड़े आपके पतंग हो जाएंगे। तो जब भी इस तरह फिगर बने तो एक चीज़ देखो, कोई ऑप्शन या वाला है नहीं है ना, तो चलो एक फिगर से काम चल जाएगा। कुछ घोड़े मछली हैं, घोड़ा यहाँ मछली यहाँ, तो बिल्कुल सही है, ये वाला सही हो जाएगा। कुछ पतंग मछली है, पतंग यहाँ मछली यहाँ नहीं होगा भैया। कुछ पतंग घोड़े हैं, पतंग यहाँ घोड़ा यहाँ, तो मिल खा रहा है, तो ये बन जाएगा। तो आपका पहला और तीसरा निष्कर्ष जो है आपका अनुसरण करता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो दिया गया भाई पहला निष्कर्ष अनुसरण करता है और आपका तीसरा निष्कर्ष जो आपका अनुसरण करता है, ये साथियों यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जितने यहाँ पर जवाब दिया ऑप्शन नंबर ए वाला, वो लोग यहाँ पर साथियों बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा और सब लोग बताते हुए चलिएगा। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर जो है सही जवाब देते हैं। दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान बताइए क्या आ जाएगा भाई। प्रश्न चिन्ह कहाँ लगाया, अच्छा ये बीच में लगाया भाई। जीरो एक एक दो तीन दो, यहाँ पर देखो सीरीज दो सीरीज चल रही है। एक तो सीरीज चल रही जीरो के बाद एक, एक के बाद दो, दो के बाद यहाँ पर तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद जो भी आएगा अपना आएगा। लेकिन दूसरा सीरीज यहाँ पर ये वाला चल रहा है कि एक है, एक के बाद तीन, एक और तीन में कितने का अंतर है, दो का अंतर है। तो आग, आगे I think पाँच आना चाहिए, बट आप कहोगे भाई पाँच तो ऑप्शन में है ही नहीं। तो दूसरा देखते हैं भाई, आगे देखो यहाँ पर मान लो कुछ भी आता है, यहाँ पर तेरह और इक्कीस में कितने का अंतर है, तेरह इक्कीस में आठ का अंतर है, यानी कि दो का अंतर आया होगा, फिर बीच में चार का अंतर, फिर छः का अंतर, यही दो अंतर आपके गायब हैं। तो दो चार छः आठ का सीरीज चल रहा है, तो एक और दो तीन, तीन और चार सात आ जाएगा, तो बीच में आपका सात आएगा, फिर सात छः देखो आपका तेरह हो रहा है ना, तो उत्तर कितना आएगा भाई, सात वाला आएगा। सीरीज चल रहा था दो का, चार का, छः का, आठ का, तो पहले प्लस दो हुआ, फिर प्लस चार हुआ, प्लस छः करेंगे, फिर आठ कर देंगे, तो ए ऑप्शन यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब देने का प्रयास कीजिएगा। ये आकृति जो है किसमें अंतर्निहित है, ये आकृति जो है किसमें अंतर्निहित है भाई। चलिए देखते हैं कितने लोग सही जवाब देते हैं भाई। इसकी अगर हम बात करते हैं तो बीच में चतुर्भुज देखो, एक तो इस फिगर में है, एक तो आपका इस फिगर में है। सी ऑप्शन और डी ऑप्शन तो आपका बी, सी और बी तो आपका हटा ही दो। उसके बाद ध्यान देखिएगा हमें ये किनारे ये भी चाहिए। अब यहाँ पर किनारे ये चीज़ जो है निकला नहीं हुआ है, तो ये ऑप्शन भी आपका खत्म हो गया, बचा आपका ए वाला उत्तर। तो जितने भी साथियों ने यहाँ पर जवाब दिया ऑप्शन नंबर ए वाला, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, जितने भी साथियों ने ऑप्शन नंबर ए जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा भाई।
देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किस विकल्प में दी गई आकृति अंतर्निहित है? ये आकृति किसमें अंतर्निहित है? सोलह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो दिया गया है, ये देखो सिंपल देखने से पता चल रहा है कि एक तो आपका ये है, फिर ये आना चाहिए। यहाँ पर ये है बट ये इधर वाला नहीं है तो ये ऑप्शन खत्म हो जाएगा। सी ऑप्शन में देखिए आपका ये आपका ये भी है, जेड भी आपका बन रहा है पूरा, उसका ये भी आ रहा है। तो सी ऑप्शन जितने ने जवाब दिया, सी उत्तर जितने साथियों ने जवाब दिया है, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, जितने भी साथियों ने यहाँ पर जवाब दिया सी वाला, तो वो लोग साथियों यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर जो है सही जवाब देते हैं। पूछा गया बच्चा कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में अंक उसी प्रकार से आपस में संबंधित है जैसे दिए गए अंक समूह में है भाई, छः अट्ठारह एक सौ बासठ। तो यहाँ पर देखिए क्या हो सकता है, सत्रह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो छः अट्ठारह, छः अट्ठारह में देखो छः तिया अट्ठारह समझ में आ गया है, अट्ठारह छक्का एक सौ बासठ, नहीं ये तो होगा नहीं भाई, कुछ ज़्यादा ही पूछा दिया। ठीक है, तो यहाँ पर क्या सही चल सकता है, देखो एक तो ये किया गया छः गुणे तीन, यहाँ तक समझ में आता है, तो गुणे तीन के अंदर पाँच यहीं पंद्रह है, चार तिहाई बारह है, ये दो ऑप्शन तो आपके ख़त्म हो सकते हैं, बट यहाँ पर ऐसा भी लॉजिक नहीं लग रहा है क्योंकि आगे हमको जब तक लॉजिक समझ में नहीं आएगा तब तक आगे कुछ कर नहीं सकते हैं। ओके चलो भाई, ये ऐसा सीरीज अगर मानते हैं, देखिए यहाँ पर जैसे दो और तीन की अगर हम बात करते हैं तो पहले दो तिहाई कितना होता है भाई आपका, छः होता है। ठीक है, उसी प्रकार दो नवा कितना होता है भाई आपका, अट्ठारह होता है। दो से पहले तीन, फिर तीन का स्क्वायर नौ, और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं आगे ही देखें, दो गुणे कितना करते हैं भाई, तीन की पावर चार करते हैं, तीन की पावर कितना इक्यासी, तीन की पावर चार कितना इक्यासी, तो दो गुणे इक्यासी हो जाएगा, और दो गुणे इक्यासी करने में कितना आ जाएगा भाई आपका, एक सौ बासठ आ जाएगा। तो एक सौ बासठ यहाँ पर देखिए आ गया। तो सीरीज कैसी थी, दो गुणे तीन था, दो गुणे तीन का स्क्वायर था, दो गुणे तीन का पावर चार था। तो आगे भी हम लोग यही करेंगे भाई, आगे क्या हो जाएगा भाई आपका, जैसे यहाँ पर ए ऑप्शन में चार आठ है, तो चार आठ की अगर हम बात करते हैं तो जैसे दो गुणे कितना है आपका, दो है, दो दूनी कितना होता है, चार होता है। उसी प्रकार दो गुणे दो का स्क्वायर करेंगे, दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया। आगे देखते हैं, जैसे यहाँ पर तीन की पावर दो था, तीन की पावर चार था, तो यहाँ पर दो गुणे दो की पावर कितना कर देंगे चार, और दो चार, दो की पावर चार का मतलब सोलह, तो सोलह दूनी बत्तीस आता है। तो देखिए चार आठ बत्तीस देखो इसमें आ रहा है। और थोड़ा सा ये टिपिकल लॉजिक वाला क्वेश्चन था, बट हाँ परेशान मत हो, इतना ज़्यादा डीप में आपसे क्वेश्चन इस लेवल पे नहीं पूछेगा। अगर पूछ लिए तो एक आधी क्वेश्चन पूछेगा, दस बारह पचास क्वेश्चन जो है आपसे नहीं पूछेगा। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर साथ यहाँ पर जितने जवाब दिया था ए वाला, वैसे जवाब काफ़ी लोग तुक्का ही मारे होंगे, बट हाँ जिसका जिसने इस सवाल को लगा लिया तो ये मान के चलो उसकी रीजनिंग बहुत अच्छे से जो है तैयार है। आगे ज़्यादा मेहनत करने की उसकी ज़रूरत नहीं है, आराम से वो जो है हर चीज़ क्वालिफाई कर जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर साथ यहाँ पर जितने लोगों ने जवाब दिया था ए वाला, वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सब लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने यहाँ पर ये रहा। अरुण आज अपना जन्मदिन मगा मना रहा है, जन्मदिन जो है आज मना रहा है। वह अपने अगले जन्मदिन पर खुद ही बारह साल पहले की उम्र का दुगना हो जाएगा। तो अरुण आज कितने साल का हो गया है? तो कह रहा वह अपने अगले जन्मदिन पर, ठीक है, मान लेते हैं आज अरुण यक्स साल का है तो अगला जन्मदिन यानी कि यक्स प्लस वन साल का हो जाएगा। अपने अगले जन्मदिन पर खुद की बारह साल पहले की उम्र, खुद की बारह साल की पहले की उम्र यानी कि मान लेते हैं यक्स माइनस बारह, ये बारह साल के पहले की उम्र है, इसका दोगुना हो जाएगा। यही तो कहना चाह रहा ना, बस यही एक लाइन समझना था, क्वेश्चन के हिसाब से समझना था, बस अपने आप उत्तर आ जाएगा। तो इसको हल करो, यक्स प्लस एक बराबर दो। हमने क्या किया भाई, जो जो कह रहा था हमने वही किया। कहता अरुण आज अपना जन्मदिन मना रहा है तो आज मान लेते एक साल का है। कह रहा वो अपने अगले जन्मदिन पर यानी कि एक्स प्लस वन कर दिया, खुद की बारह साल पहले यानी कि खुद से बारह साल घटा दिया, इसका दोगुना हो जाएगा गुणे दो कर दिया, बस यही किया हमने। दो गुणे एक्स करेंगे दो एक्स आ जाएगा, माइनस चौबीस हो जाएगा। हल कर लीजिए, दो एक्स में से एक्स गया आपका एक्स आ जाएगा और चौबीस और एक मिलके आपका, क्योंकि माइनस से प्लस हो जाएगा पच्चीस आ जाएगा। तो आज उसकी एज कितनी है, पच्चीस साल की है। तो भैया देखो पच्चीस साल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आप चाहो तो इसको according to the option question जो आप चेक भी कर सकते हो कि अभी वो पच्चीस साल का है। कह रहा है कि एक साल बाद यानी कि छब्बीस साल को जो है अपनी बारह साल पहले की आयु का दुगना, तो बारह साल पहले कितना होता है, तेरह साल का होगा, तो तेरह का दुगना देखो छब्बीस का आ रहा है नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर उत्तर जो आपका हो जाएगा सी वाला करेक्ट हो जाएगा। जितने उन्होंने यहाँ पर सी जवाब दिया वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है? चलिए जितने भी साथियों ने यहाँ पर जवाब दिया ऑप्शन नंबर सी वाला, वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। चलिए बच्चा अगला क्वेश्चन देखते हैं आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, और ध्यान से देखिएगा और सब लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा भाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। ये देखिए ए एम का पति है, ए किसका पति है, एम का पति है, तो ए और एम के बीच में डबल ऐसे चिन्ह लगा दो, ये पति और पत्नी का रिलेशन होता है। और ये कौन पति है भाई, ए पति है, तो ए पति हो जाएगा प्लस, प्लस मतलब मे, मेल और माइनस मतलब फीमेल होता है, जो कि एन की भाभी है। ये एम जो है किसकी भाभी है, एन की भाभी, यानी कि एन जो है ए का भाई हो जाएगा। ऑब्वियस सी बात है भाई, ए एम का पति है और जो कि एन की भाभी है, तो ऑब्वियस बात है भाभी अगर ये एम भाभी हैं तो भाभी के जो पति होंगे उसके ही जो भाई होंगे ना। उसका बाद एन आर और यू की बेटी है, एन जो है, अब एन का भी एक चीज़ क्लियर हो गया, एन जो है जेंडर क्लियर हो गया, एन बेटी है यानी कि माइनस हो जाएगा। आर और यू की बेटी है यानी कि एन के जो माता और पिता होंगे वो आर होंगे और यू होंगे। अब कौन आर है कौन यू नहीं क्लियर है, मतलब कौन पिता है कौन माता ये नहीं क्लियर है, बट ये क्लियर है कि आर और यू एन और ए के माता पिता हैं।
यम यू की बहू है, यू की बहू तो है ही है भाई, ऑब्वियस सी बात है, ए की पत्नी है। ए यू से किस प्रकार संबंधित है, ए जो है यू से किस प्रकार संबंधित है, ए तो जो है बेटा हो जाएगा ना यू का, तो ऑब्वियस सी बात है बेटा यानी कि सन वाला उत्तर जो दिया गया सी वाला उत्तर यहाँ पर ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जितने भी साथियों ने सी जवाब दिया है उत्तर सी, अब ये करेक्ट हो जाएगा। अगर ये पूछा गया तो यू कैसे संबंधित है तो क्वेश्चन यहाँ पर फंस जाता है, क्योंकि यू का जेंडर अभी क्लियर नहीं है। ए का जेंडर क्लियर था तो हमने से सीधे सन जवाब दे दिया, डॉटर या और कुछ जवाब जो है नहीं दिया। क्लियर है? चलिए भैया अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित चार अंक समूहों में से तीन समान है, एक विषम है, उसका चयन करती हूँ। चलिए भाई, चार अंक समूह में से तीन समान है, एक विषम है। चलिए देखिए इक्कीस है, चार सौ चौरासी है, तो इक्कीस का स्क्वायर करेंगे, नहीं इक्कीस का स्क्वायर करने पर तो चार सौ इकतालीस आता है, ये नहीं होगा, लेकिन इक्कीस में एक जोड़ दो बाईस, बाईस का अगर स्क्वायर कर दें तो बाईस का स्क्वायर कितना होता है, चार सौ चौरासी होता है, ठीक है। पच्चीस एक छब्बीस कर दें तो छब्बीस का स्क्वायर कितना छः सौ छिहत्तर होता है, ये भी ठीक है। चौबीस एक पच्चीस कर दें, पच्चीस का स्क्वायर करने पर छः सौ पच्चीस आता है, लेकिन यहाँ पर पाँच सौ उनतीस लिखा है, यानी कि तेईस का स्क्वायर लिखा गया, तो ये आपका गलत हो जाएगा, जबकि तीस एक इकतीस करेंगे तो नौ सौ इकसठ हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्लियर है, समझ में आ गया यहाँ तक? आई होप समझ में आ गया आप सभी को यहाँ तक, ठीक है। तो ये रही आज की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट क्लास कैसी लगी?